स्वागत है जम्मू जन के Udaan IAS Administrative Academy के ई लर्निंग प्लेटफॉर्म में। इस वीडियो में हम बात करेंगे जो Udaan IAS Administrative Academy के द्वारा विद्यार्थियों के हित में MCQs की सीरीज चलाई जा रही है, जिसमें हम आपके लिए संपूर्ण सिलेबस की MCQs लेके आए हैं, जिसमें हम तैयारी करवा रहे हैं आपको इस MCQs के माध्यम से छत्तीसगढ़ लोक सेवा आयोग के द्वारा लिए जाने वाले प्रारंभिक परीक्षा की तथा 6 नवंबर को जो आयोजित होने वाला है, जो कि व्यापम के द्वारा आयोजित किया जा रहा है एसआई भर्ती प्रीलिम्स परीक्षा की। और इस वीडियो में मैं आपसे बात करूंगा छत्तीसगढ़ सामान्य अध्ययन में, वो भी छत्तीसगढ़ सामान्य अध्ययन के प्राचीन इतिहास की, और इसके प्रश्न है आपके प्रीलिम्स के दृष्टिकोण से। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपके लिए एक महत्वपूर्ण सूचना और एक ऑफर है हमारे संस्थान की ओर से। Udaan IAS Administrative Academy एक दिवाली ऑफर के रूप में आपके लिए लेके आए हैं। अपने पूरे रिकॉर्डेड कोर्स को आपको भारी डिस्काउंट के साथ उपलब्ध कराया जा रहा है। यह डिस्काउंट आपको 50% तक प्रदान किया जा रहा है और 22 से 27 अक्टूबर तक यह डिस्काउंट या यह ऑफर जो है आपको उपस्थित कराया जा रहा है, जिसमें आप चाहे तो कम्बो पैक भी खरीद सकते हैं। व्यापम स्पेशल कम्बो पैक हमारे पास अवेलेबल है तथा जो शिक्षक भर्ती होने वाला है उसके भी हमारे पास कम्बो पैक है। चाहे तो आप इसको इंडिविजुअल भी खरीद सकते हैं, वो भी सेम डिस्काउंट के साथ आपको अवेलेबल है। हमारे पास रिकॉर्डेड कोर्सेज अवेलेबल है हमारे एप्लीकेशन में। मैथ्स तथा रीजनिंग के कोर्सेज है जो आपको रवि सर के द्वारा बनाए गए वीडियोस, रिकॉर्डेड वीडियोस आपको प्रोवाइड कराए जाएंगे। हिंदी भाषा के कोर्सेज है जो आपको सुधीर सर जी द्वारा बनाए गए वीडियो आपको अवेलेबल कराए जा रहे हैं। वहीं बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र जो शिक्षक भर्ती के लिए महत्वपूर्ण है, इसके भी हमारे पास रिकॉर्डेड वीडियो है। भाषा में और बात करें तो इंग्लिश का भी हमारे पास रिकॉर्डेड वीडियो तथा कंप्यूटर के भी हमारे पास रिकॉर्डेड वीडियो है। और आप जानते होंगे भाषा हिंदी हो, अंग्रेजी हो और कंप्यूटर हो, व्यापम की परीक्षा में पूरे 40 प्रश्न आपको मिलेंगे 150 में से, जनरली जो सिलेबस होता है उसमें। अब हम इस वीडियो में आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अपना पहला प्रश्न। पहला प्रश्न है हमारा भानुगुप्त के एरन अभिलेख में, तो एरन अभिलेख पहले जानना है आपको। उल्लेखित शासक किस वंश से संबंधित है? छत्तीसगढ़ के इतिहास के दृष्टिकोण से अगर देखें तो एरन अभिलेख का जिक्र होता है जो कि गुप्त शासक भानुगुप्त का एरन अभिलेख है, मध्य प्रदेश के एरन से प्राप्त है। इसके अकॉर्डिंग जो तिथि मिलता है हमको वो है 191 गुप्त संवत। एरन अभिलेख का तिथि है 191 गुप्त संवत। आपको जानकारी होगा कि इस वंश का वास्तविक संस्थापक माने जाते हैं वो है चंद्रगुप्त, और चंद्रगुप्त के द्वारा शुरू किया गया था 319 ईस्वी में गुप्त संवत की। 319 ईस्वी में गुप्त संवत शुरू हुआ है।
और जो भानुगुप्त का एरन अभिलेख मिलता है उसका गुप्त संवत है तीन एक सौ इक्यानवे। अगर हमको चाहिए ये ईस्वी में तो आप जोड़ेंगे तो आपको मिलेगा 510 ईस्वी। कहने का मतलब मैं ये बताना चाह रहा हूं छठवीं शताब्दी। अब ये क्यों जिक्र किया इतना सब, तो आपको जानना ये है कि इसी एरन अभिलेख में सरभराज नाम के व्यक्ति का उल्लेख मिलता है। इस एरन अभिलेख में सरभराज का उल्लेख, और ये वही सरभराज है जिसने छत्तीसगढ़ में सरभपुरी वंश की स्थापना की, सरभपुर जिसकी राजधानी थी। तो उल्लेख होता है सरभपुरी वंश के संस्थापक राजा सरभराज की। अब ऑप्शन आप देखिए, आपका उत्तर होना चाहिए ऑप्शन ए। हमारा इस प्रश्न का उत्तर है ऑप्शन ए। प्रश्न है सुमेलित करना है आपको वंश तथा प्राचीन स्थल, मतलब एक साइड दिए हुए छत्तीसगढ़ के वंश जो राजकीय और दूसरे साइड दिए उससे संबंधित स्थल। सरबपुरी वंश, अगर सरबपुरी वंश की बात किया जाए तो सरबपुरी वंश का संबंध जो रहा है वो रहा है मल्हार से। सुने होंगे आप प्रसन्न या प्रसन्न मात्र, जो इस वंश का एक ऐसा शासक था जिन्होंने अपने शासनकाल में सोने के सिक्के जारी करवाए थे। प्रसन्नपुर की स्थापना प्रसन्न मात्र या प्रसन्न संबंधित है। पांडुवंश, इसका संबंध रहा है सिरपुर से, तो दो का ए होना चाहिए सिरपुर। राजर्षि तुल्य कुलवंश हम जानते हैं भीमसेन द्वितीय का आरंग ताम्रपत्र, और बाण वंश जहां पाली शिलालेख शिव मंदिर से जानकारी मिलता है विक्रमादित्य महामंडलेश्वर मल्लदेव के पुत्र के रूप में। तो आपको सुमेलित कराना है, एक का होना चाहिए क्या सी, वन का सी देख लीजिए, दो ऑप्शन में है तो ये ऑप्शन तो हट गया, बी और डी ऑप्शन हट गया। अब बचा आपके पास ऑप्शन ए और सी, वन का सी है, फिर मैच कर लीजिए, टू का होना चाहिए ए, तो टू का ए देख लीजिए, अब आंसर आपको मिल जाएगा ऑप्शन सी इसका सही जवाब है। थ्री का डी राजर्षि तुल्य कुलवंश आरंग ताम्रपत्र है, और बाण वंश पाली शिलालेख है, तो हमारा उत्तर होगा ऑप्शन सी। प्रश्न है पांडुवंशकालीन स्थल इंद्रपुर का तदात्मय स्थापित किया जाता है, मतलब इंद्रपुर का संबंध किससे जोड़ा गया है? तो हम पढ़ते हैं कि इस पांडु वंश का जो संस्थापक राजा था उसका नाम था इंद्रबल। इस वंश की जिन्होंने स्थापना की है वो है इंद्रबल, और इंद्रबल के द्वारा इंद्रपुर की स्थापना की गई और उसी इंद्रपुर में इंदल देवल मंदिर का निर्माण करवाया गया। और ये सब बात हो रहा है वही इंद्रपुर आज बोलते हैं कि खरौद के नाम से जाना जाता है, तो इंद्रपुर ही खरौद का प्राचीन नाम है। तो इसका उत्तर आप देख लीजिए, आपको मिलेगा ऑप्शन सी। हमारा सही जवाब है खरौद, इंद्रपुर, इंद्रबल, इंदल देव मंदिर। प्रश्न है वास, वास्टा देवी के संबंध में असत्य कथन का चयन करें। अब आपको प्रश्न में पूछा जा रहा है कौन सा सत्य कथन नहीं है, चार ऑप्शन में से। महाशिवगुप्त बालार्जुन की माताजी थी, बिल्कुल अगर हम पांडु वंश की बात कर रहे हैं जो कि सिरपुर के पांडु वंशी थे, और पांडु वंश की बात हो रही तो इसमें एक शासक हुए जिनका नाम था हर्षगुप्त। इन्हीं का विवाह हुआ था मौखरी वंश के राजकुमार सूर्यवर्मा की पुत्री वास्टा देवी जी से। तो इनकी पत्नी थी वास्टा देवी और इन्हीं दोनों से संतान उत्पन्न हुए थे जिनका नाम था महाशिवगुप्त बालार्जुन, इनका पुत्र महाशिवगुप्त, जिनको बालार्जुन कहा गया सिरपुर अभिलेख में। अब पूछा जा रहा है कि वास्टा देवी के संबंध में असत्य कथन कौन सा है, तो ये तो सत्य होगा क्योंकि महाशिवगुप्त बालार्जुन की माता थी, सही है। हर्षगुप्त की पत्नी थी, ये बता ही दियो मैं, दूसरा कथन भी सही है। मौखरी के राजा सूर्यवर्मा की पुत्री थी, बिल्कुल मौखरी राजवंश के राजा सूर्यवर्मा की पुत्री थी, मैं थोड़ी देर पहले जिक्र भी किया। सिरपुर में लक्ष्मणेश्वर मंदिर का निर्माण करवाया, जी नहीं, लक्ष्मण मंदिर का निर्माण करवाया गया। लक्ष्मणेश्वर शिव जी का मंदिर है, जबकि लक्ष्मण जो है वो विष्णु जी का मंदिर है। तो विष्णु मंदिर का इन्होंने निर्माण कराया, इष्टिका निर्मित एक विष्णु मंदिर बनवाया, ईंटों से निर्मित, और अपने पति के स्मृति में इस मंदिर का निर्माण कराया, सिरपुर अभिलेख से जानकारी मिलता है। तो हमारा उत्तर है ऑप्शन डी। प्रश्न है त्रिकलिंगाधिपति उपाधि के विषय में सही है। आपको यह बताना है कि ये जो त्रिकलिंगाधिपति है वो उपाधि किस ऑप्शन से मैच करता है। तो हम जब पढ़ते हैं सोमवंशी, तो सोमवंशी को हम तीन भागों में बांट के पढ़ते हैं। एक पढ़ते हैं हम सोमवंशी मैकल के सोम, दूसरा हम पढ़ते हैं कोसल के सोम, और तीसरा हम पढ़ते हैं उत्कल के सोम। जब हम प्राचीन छत्तीसगढ़ का इतिहास देखते हैं तो हम सोमवंशी तीन रूपों में देखते हैं, मैकल, कोसल तथा उत्कल। कोसल के सोम की बात होती है तो हम पढ़ते हैं सिरपुर के पांडुवंश, कोसल के सोम पांडुवंश कहलाते हैं, जबकि उत्कल के सोम जो है वो सोमवंश कहलाएंगे। और बात होता है इसी उत्कल के सोमवंश से संबंधित त्रिकलिंगाधिपति उपाधि की। इतिहासकारों का कहना है कि त्रिकलिंग एक भौगोलिक क्षेत्रफल होता था जिसमें वर्तमान छत्तीसगढ़ का दक्षिणी भूभाग, उड़ीसा का पश्चिमी भूभाग तथा आंध्र प्रदेश का पूर्वी भूभाग शामिल होता था। और इस भौगोलिक क्षेत्रफल में जिस सोमवंशी शासक का अधिकार होता था, आधिपत्य होता था, वही इस उपाधि को धारण करते थे। जब हम पढ़ते हैं उत्कल के सोमवंशी तो इसका फाउंडर पढ़ते हैं संस्थापक राजा शिवगुप्त, और उसका उत्तराधिकारी हुआ महाभवगुप्त, और ये पहला शासक था जिन्होंने इस प्रकार की उपाधि धारण की थी। और उसके बाद आपको क्रमिक रूप से इस वंश के राजाओं में दिखेगा कि वो इस उपाधि को धारण करते हैं। तो त्रिकलिंगाधिपति उपाधि का संबंध उत्कल के सोमवंशियों से है। ऑप्शन देखिए आप, यह कांकेर के सोमवंशी नहीं भाई, उत्कल के सोमवंशी के द्वारा यह धारण किया जाता था। तो हमारा सही जवाब है ऑप्शन बी।
प्रश्न है, आरंग ताम्रपत्र के विषय में सत्य कथनों का चयन कीजिए। अब आपको बताना है आरंग ताम्रपत्र के विषय में सही क्या है। यह रायपुर ज़िले से प्राप्त होता है, ये तो आप जानते होंगे कि आरंग जो है वो रायपुर का हिस्सा है। हाँ तो बिल्कुल सही है पहला कथन। इस ताम्रपत्र के जारीकर्ता भीमसेन द्वितीय, हाँ भीमसेन द्वितीय जो अंतिम राजा छह शासकों का उल्लेख करते हैं, उसमें अंतिम नाम लिखा हुआ है भीमसेन द्वितीय का। उक्त शासक अमरार्य कुल से संबंधित है। अमरार्य कुल इनको नहीं बोला गया, अमरार्य कुल व्याघ्रराज शिलालेख के अकॉर्डिंग, मल्हार शिलालेख के अकॉर्डिंग सरबपुरी वंश को कहा गया है। तो तीसरा कथन गलत है। इस ताम्रपत्र में सात शासकों का उल्लेख होता है, सात नहीं भाई छह शासकों का उल्लेख होता है, जिसमें क्रमशः अगर मैं बात करूँ तो पहला नाम लिखा हुआ है सुर, उसके बाद नाम लिखा हुआ है दयित प्रथम, फिर नाम लिखा है विभीषण, फिर भीमसेन प्रथम, फिर दयित द्वितीय, फिर भीमसेन द्वितीय, और भीमसेन द्वितीय का वो है क्या, आरंग ताम्रपत्र। तो छह शासकों का उल्लेख करते हैं। चौथा कथन भी हमारा गलत है, तो हमारा उत्तर होगा ऑप्शन बी, एक और दो सही। प्रश्न है, धनोरा महापाषाणकालीन क्षेत्र किस ज़िले में स्थित है? अगर हम बात करें धनोरा महापाषाणकालीन स्थल की, तो जब महापाषाणकालीन स्थल का ज़िक्र होता है तो दो जिलों का नाम आता है, एक हमारा बिलासपुर, बिलासपुर डिवीजन का बिलासपुर, तथा दूसरा दुर्ग डिवीजन का बालोद। और बिलासपुर डिवीजन के बिलासपुर में फेमस लोकेशन है वो है मल्हार, और बालोद में कई लोकेशन है जिसमें से करही भदर, चिरचारी, सोरर, करकाभाट, कुलिया, मुजगहन, धनोरा, ये सब बालोद जिला में स्थित महापाषाणकालीन स्थल है। और आप जानते होंगे, अगर आप देखे होंगे राज्य संरक्षित स्मारक, तो चिरचारी इसमें से फेमस, जहाँ बहादुर कलारिन की माची के नाम से एक संरक्षित स्मारक है, बहादुर कलारिन की माची, इस नाम से एक संरक्षित स्मारक महापाषाणकालीन स्मारक है। यहाँ पर धनोरा के बारे में पूछा जा रहा है तो बालोद जिला में ये पहले आपको जानना है, बालोद जिला इसका उत्तर होगा, तो ऑप्शन सी इसका सही जवाब है। प्रश्न है हमारा, बस्तर क्षेत्र के विषय में विचार करना है आपको और असत्य कथन का चयन करना है। कथन है हमारा, रामायण काल में यह क्षेत्र दंडक वन के नाम से जाना जाता था, सही है, दंड कारण्य बोलते थे रामायण काल में बस्तर क्षेत्र को, तो हमारा पहला कथन सही है। महाभारत में यह क्षेत्र कांतार के नाम से जाना जाता था, महाभारत में इस भूभाग को कांतार कहा गया है। और आपके छत्तीसगढ़ क्षेत्र को कोसल कहा गया है, रामायण काल में दक्षिण कोसल कहा गया है। प्रयाग प्रशस्ति में यह क्षेत्र महाकांतार, प्रयाग प्रशस्ति समुद्रगुप्त का जो अभिलेख है उसमें महाकांतार के राजा व्याघ्रराज को पराजित करने का उल्लेख मिलता है। तीसरा कथन भी सही है। ऋग्वेद में यह क्षेत्र दक्षिण कोसल नाम से वर्णित है, ऋग्वेद में यह कोई क्षेत्र जो है दक्षिण दिग के नाम से उल्लेखित है, तो हमारा गलत कथन होगा केवल चार, तो उत्तर है इसका ऑप्शन डी।
प्रश्न है, महाशिवगुप्त के विषय में सही है, वही महाशिवगुप्त बालार्जुन जिस थोड़ी देर पहले आप प्रश्न देखें, हर्षगुप्त का उत्तराधिकारी था। जी बिल्कुल, हर्षगुप्त के बाद गद्दी में यही बैठेगा तो सही है ये। सिरपुर में लगभग 60 वर्षों तक शासन किया, ऐसा उल्लेखित करते हैं इतिहासकार कि ये पांच सौ पंचानवे से लगभग 655 ईस्वी तक सिरपुर के राजा के रूप में राज करेंगे, लगभग 60 वर्षों तक शासन रहा, ये भी कथन सही है। चीनी यात्री फाह्यान का सिरपुर आगमन हुआ, नहीं भाई, चीनी यात्री वेन संग आए थे यहाँ, तो ये कथन गलत हो गया। सर्वाधिक पुरातात्विक साक्ष्य के रूप में सिक्के प्राप्त हुए, ऐसा इनका सर्वाधिक पुरातात्विक साक्ष्य के रूप में सिक्कों की प्राप्ति नहीं हुई है, तो चौथा कथन भी गलत। हमारा उत्तर होगा एक और दो, ऑप्शन बी। प्रश्न है, सुमेलित करना है आपको, एक कॉलम में दिया हुआ है सूची में वंश और दूसरे कॉलम में दिया हुआ है शासक। पांडु वंश की बात किया जाए तो पांडु वंशी शासक है वो है आपका कौन, ईशान देव। तो पहला है वो डी से सुमेलित, ईशान देव पांडुवंशी शासक, इंद्रबल के चार पुत्रों में से एक पुत्र खर, खरौद शिलालेख से संबंधित। सरबपुरी, सरबपुरी वंश से संबंधित है वो है सुदेव प्रथम। राजर्षि तुल्य दयित द्वितीय, नल से संबंधित है वराह राज, जिसके सोने के सिक्के प्राप्त होते हैं केशकाल विकास खंड के गांव ओड़ेगा से। बात किया जाए तो मैच कर लीजिए आप, ईशान देव डी का होना चाहिए वन, तो डी का वन दो जगह ये ऑप्शन कट गया। फिर होना चाहिए दयित द्वितीय, सी का होना चाहिए क्या, राजर्षि तुल्य, तो सी का थ्री दोनों में है। फिर आप देख लें तो आपको मिलेगा वराहराज नल वंश, बी का फोर, तो हमारा उत्तर मिल गया ऑप्शन ए, ऑप्शन ए इसका सही जवाब है। प्रश्न है खरौद शिलालेख का संबंध है, अभी थोड़ी देर पहले मैं जिक्र किया हूं, खरौद शिलालेख का संबंध है इंद्रबल के पुत्र किससे, ईशान देव से। खरौद से जो शिलालेख मिलता है वहां के लखनेश्वर महादेव के मंदिर से, वो ईशान देव से संबंधित है। और ईशान देव एक्चुअल में पुत्र है किसके, इंद्रबल के। और इंद्रबल कौन है, तो इंद्रबल सिरपुर के पांडु वंश के संस्थापक। तो ईशान देव का संबंध पांडु वंश से है। ऑप्शन आप देख लीजिए, आपको मिल जाएगा उत्तर, ऑप्शन डी में इसका सही जवाब है। प्रश्न है, निम्नांकित नामों पर विचार करें, काल क्रम अनुसार सही विकल्प का चयन करें। नाम दिए गए हैं आपको और ये नाम है राजर्षि तुल्यकुल वंश से, जो आरंग ताम्रपत्र से भीमसेन द्वितीय के ताम्रपत्र से जानकारी मिलता है। इनको इनके शासन क्रम के आधार पर आपको जमाना है। तो सबसे पहले जो शासन किया है वो सूर नाम का शासक है, तो पहला उत्तर होगा, चारों ऑप्शन में आपको दिख रहा है। सूर के बाद जो गद्दी में बैठा है वो दयित प्रथम है, तो एक के बाद होना चाहिए तीन, तो एक और तीन दो ऑप्शन में दिख रहा है, ये आंसर कैंसिल हो गया, ए और डी, तो बी सी बचा एक और तीन। ओकर बाद फिर गद्दी में बैठे कौन, विभीषण, तो उत्तर होगा आपका बी वन थ्री टू फोर। फिर आएगा उसके बाद भीमसेन प्रथम, फिर दयित द्वितीय, फिर भीमसेन द्वितीय शासन करते हैं। तो उत्तर है हमारा वन थ्री टू फोर, सूर, फिर दयित प्रथम, फिर विभीषण, फिर भीमसेन प्रथम, फिर दयित द्वितीय, फिर भीमसेन द्वितीय। प्रश्न है, निम्नलिखित नलवंशी शासकों पर विचार कीजिए, उपयुक्त में से किन या किन शासकों की मुद्राएं छत्तीसगढ़ से प्राप्त है? अगर हम नलवंशी शासकों की बात करें तो हमको सोने के सिक्कों की निधि प्राप्त हुई है बत्तीस ठो, बत्तीस सोने के सिक्कों की निधि। और यह जो निधि है वो मिला है कोंडागांव जिला के ओड़ेगा से, ओड़ेगा से प्राप्त होता है। और इस सोने के सिक्के जो प्राप्त हुए उसमें वराहराज के सोने के सिक्के हैं, भवदत्त के सोने के सिक्के हैं और अर्थपति, ये तीनों शासक के सोने के सिक्के वो बत्तीस निधि में शामिल हैं। तो वराहराज, भवदत्त और अर्थपति के सोने के सिक्के मिले, देख लीजिए आप, भवदत्त एक सही है, अर्थपति दो भी सही, वराहराज तीन भी सही है। तो इसका उत्तर होगा एक दो तीन, हमारा उत्तर है ऑप्शन सी। प्रश्न है, करही भदर चिरचारी सोरर प्रसिद्ध है। तो करही भदर चिरचारी सोरर थोड़ी देर पहले आपको बताया कि ये सब जो है वो महापाषाणकालीन स्थल है, और महापाषाणकालीन स्थल है जो कि बालोद जिला में स्थित है। महापाषाणकालीन स्थल बालोद जिला में स्थित, तो उत्तर होगा आपका ऑप्शन डी, महापाषाणकालीन विशाल शिलाखंड स्मारकों के लिए प्रसिद्ध है। प्रश्न अगला है हमारा, हाथामाड़ा एवं बरहाझरिया प्राग ऐतिहासिक स्थल। अगर हम इन दोनों स्थल की बात करें तो ये दोनों स्थल जो है वो कोरबा जिले में स्थित है। कोरबा, हमारा उत्तर होगा ऑप्शन ए। प्रश्न है, राम वन गमन पर्यटन परिपथ से संबंधित स्थल सुमेलित नहीं है। आपको बताना है कि कौन सा स्थल सुमेलित नहीं है। कौशल्या मंदिर चंदखुरी में ही आप जानते हैं। लोमश ऋषि आश्रम ये सुमेलित नहीं है क्योंकि लोमश ऋषि आश्रम राजिम में है, तो एक आंसर हमारा ये होगा। दो, सप्त ऋषि आश्रम, सप्त ऋषि आश्रम सिहावा में है, मतलब हमारा एक आंसर होगा ये तीन। सबरी आश्रम शिवरी नारायण, वाल्मीकि ऋषि का आश्रम, ये वाल्मीकि ऋषि आश्रम तुरतुरिया में है, सिरपुर में नहीं है, तो हमारा उत्तर होगा दो तीन पांच। देख लीजिए आप, दो तीन पांच दिख रहा है आपको ऑप्शन सी में। असत्य कथन का चयन करना है। राम वन गमन पर्यटन परिपथ के अंतर्गत चिन्हांकित स्थलों की संख्या पचहत्तर है, बिल्कुल सही है, सत्य कथन है ये। वनवास के दौरान श्री राम का छत्तीसगढ़ प्रवेश कोरिया जिले से हुआ था। अगर मैं आज के डेट में बात करूं तो वो सीतामढ़ी हर चौका जहां से राम भगवान और, और सीता माता व लक्ष्मण जी प्रवेश किए थे, अब वो आ गया मनेन्द्रगढ़ चिरमिरी भरतपुर जिला में। तो मैं इस क्वेश्चन को उठाया इसीलिए हूं ताकि जो जिला परिवर्तन है उसके आधार पर आप बना सकें। तो अब जिला होगा मनेन्द्रगढ़ चिरमिरी भरतपुर, तो यही उत्तर होना चाहिए, असत्य कथन यही है। खरौद नामक स्थल रामायणकालीन खरदूषण की राजधानी रही, ऐसा जनश्रुति है। विश्व का एकमात्र कौशल्या माता मंदिर चंदखुरी रायपुर में स्थित है। तो हमारा उत्तर असत्य कथन बोला जा रहा है, तो उत्तर होगा ये। अब ये कोरिया ना पढ़ के आपको पढ़ना है क्या, जिलों के पुनर्गठन के बाद तैंतीस जिले होने के बाद मनेन्द्रगढ़ चिरमिरी भरतपुर।
प्रश्न है, छत्तीसगढ़ में ऋषभ तीर्थ की जानकारी का स्रोत क्या है? हमारे यहाँ जो ऋषभ तीर्थ की संज्ञा दी गई है वन पर्व के अकॉर्डिंग, महाभारत के वन पर्व में गुंजी का उल्लेख ऋषभ तीर्थ के रूप में किया गया है, तो इसका जानकारी का स्रोत क्या है? तो महाभारत का वन पर्व। उत्तर है ऑप्शन लोचन प्रसाद पांडे जी ने उल्लेखित किया है कि जो महाभारत के वन पर्व में उल्लेखित है ऋषभ तीर्थ गुंजी के नाम से, वो वर्तमान जिलों के पुनर्गठन के बाद शक्ति जिला के गुंजी गांव से समीकृत है। लोचन प्रसाद पांडे जी का नाम याद रखना है इस जानकारी के स्रोत के पीछे। प्रश्न है, प्रयाग प्रशस्ति के संदर्भ में असत्य कथन का चयन करें। आपको असत्य कथन बताना है। यह गुप्तवंशी शासक समुद्रगुप्त के दरबारी कवि हरिसेन द्वारा रचित है। बिल्कुल सही, हरिसेन लिखे इसको। इसमें वर्णित शासक महेंद्र कोसल का शासक था। बिल्कुल कोसल के राजा उन्होंने महेंद्र को पराजित किया था, यह भी सत्य है। समुद्रगुप्त ने उत्तरापथ अभियान में महेंद्र को पराजित किया था। नहीं भाई, दक्षिणापथ अभियान, क्योंकि ऊपर में समुद्रगुप्त बैठा है और छत्तीसगढ़ में हमन आबो तो दक्षिण अभियान करी ना, दक्षिणावर्त या दक्षिणापथ, तो ये तो गलत हो ही जाई। समुद्रगुप्त ने महाकांतार के शासक व्याघ्रराज को पराजित किया, ये सही है, तो इसका असत्य कथन बताना है, ऑप्शन सी सही जवाब। ये था आपके छत्तीसगढ़ लोक सेवा आयोग का जो प्रीलिम्स परीक्षा होने वाला है 2022, उससे संबंधित प्राचीन छत्तीसगढ़ के महत्वपूर्ण प्रश्न। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं तथा इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें और इस वीडियो, वीडियो आपको पसंद आया होगा तो लाइक जरूर करें। मुलाकात होगी आपसे अगले वीडियो में। मैं आपके लिए पीएससी प्रीलिम्स 2022 की तैयारी के लिए मध्यकालीन छत्तीसगढ़ के प्रश्नों को लेकर उपस्थित होऊंगा। तब तक के लिए जय जोहार, जय छत्तीसगढ़।